सब्सक्राइब अबर चैनल और हिट दो बेल आइकन तो गेट अपडेट आफ यूर वर्ड यह रिश्टा क्या कहलाता है कि कहानी में बहुत ही मेज़िट रिस्ट आने वाला है जैसा कि हाल फलाल की ट्रैक में दिखाया जा रहा है कि कस्टेटी वाला मामलाब खत्म हो जाएगा यूकि कायरव ये कस्टेटी नायरा को मिल जाएगी और इसके साथ ही नायरा और कायरव बहुत ज़्यदा खुश हो जाएगी जहां पर कार्तिक इस बात से खुश हो जाएगा कि नायरा आपका बीवी कहीं नहीं जाएगी कायरव को लेकर इसके साथ ही आपको बताएं कि आप कहानी फोकस होने वाली है वेदिका पर और वेदिका किसी जुड़े अतीत के राज पर जो यहां वेदिका अंदर ही अंदर एक राज चुपाए बैठी है जिस राज के बारे में उसने अभी तख किसी को भी नहीं बताया है तो आपको बता दे कि उस राज के बारे में आप सबसे पहले जिस शक्स को भनक पढ़ने वाली है वो है कार्तिक और नायरा कार्तिक और नारा दोनों के सामने वेदिका अतीत का रास खुल जाएगा और जैसे ही वेदिका का ये रास खुलेगा एक नया भूचाला जाएगा जो कि कार्तिक और नारा दोनों के रिष्टे को बदल कर रगतेगा अब ऐसे में देखना भी है ज़ते दिचस्ब होगा कि इस रास से क्या वेदिका की एक्जिट हो जाएगी और अगर एक्जिट हो जाएगी तो इसके बाद कार्तिक नार अगे रिष्टे का क्या अन्जाम होगा जो भी होगा आने वले एपिसोड में इस बात की हर एक अपडेट लेकर लोटेंगे आपके पास परता तक के लिए बने रहे हमारे साथ और साथ ही सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल 24x7 Online News निजन की रिपॉर्ट